नमस्कार, hindi dictation यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। 400 वर्ड्स का ये डिक्टेशन है, 5 सेकंड्स में स्टार्ट होगा, रेडी हो जाइए। महोदय कॉमा पश्चिमी सभ्यता का सबसे बड़ा और सबसे आकर्षक मूल्य उपभोगवाद है, जिसे सतत बढ़ता जीवन स्तर भी कहा जा सकता है। स्टॉप। मानव की आवश्यकताएं जितनी बढ़ती जाएंगी, मानव उतनी ही विकास करता जाएगा कॉमा पश्चिमी सभ्यता के इस मूल्य के विपरीत गांधी ने संयम और सादगी का मूल्य रखा। स्टॉप। अपनी आवश्यकताएं कम करके पैसे और संपत्ति तथा भौतिक सुख सुविधाओं के मोह से अपने को मुक्त रखना कॉमा इसे गांधी जी ने आदर्श जीवन बनाया और आजीवन इसी आदर्श को अपनाकर चले। स्टॉप। किंतु गांधी जी का इस सभ्यता के आध्यात्मिक लक्ष्यों के साथ कोई विरोध नहीं था। वास्तव में उन्होंने इन लक्ष्यों को परिमार्जित किया कॉमा उन्हें और पैना तथा सहजगम्य बनाया। स्टॉप। उदाहरण के तौर पर प्राचीन भारतीय सभ्यता में ये मूल्य या इनका एकीकृत रूप मोक्ष कॉमा एक आवश्यक लक्ष्य ही था। स्टॉप। चौरासी लाख योनियों में भटकने के बाद ही जन्म मरण की श्रृंखला से मुक्ति मिल सकती थी। स्टॉप। कौन जानता है कि मनुष्य मरने के बाद दूसरी योनि में जन्म लेता है या नहीं। स्टॉप। मरने के बाद कुछ बचा भी रहता है या नहीं जो दूसरी योनि में जाता है। स्टॉप। एक विश्वास मात्र ही तो था और वह भी केवल भारत के लोगों का। स्टॉप। दुनिया के अधिकांश समाजों में यह विश्वास भी नहीं था। स्टॉप। इस्लाम कॉमा ईसाई कॉमा यहूदी धर्मों में तो माना जाता था कि मरने के बाद अनंत काल तक मृत शरीर का अस्तित्व केवल कब्र के मिट्टी पत्थरों के रूप में रहता है और सृष्टि के अंतिम दिन सब आत्माएं ईश्वर के सामने जाती हैं। स्टॉप।
यह अंतिम दिन भी सहज विश्वास है कॉमा किसी ने यह दिन देखा नहीं स्टॉप। कहने का अर्थ है प्राचीन हिंदू समाज में सभ्यता का आध्यात्मिक या दूरगामी लक्ष्य इस दुनिया की कॉमा इस जीवन की चीज नहीं थी और गालिब के शब्दों में यह दिल बहलाने का खूबसूरत विचार था स्टॉप। पैरा। गांधी ने इन आवश्यक मूल्यों को इस जीवन की कॉमा इस लोक की चीज बनाया कॉमा कम से कम एक मूल्य स्वतंत्रता को उन्होंने इस ढंग से अपने जीवन से व्याख्यायित किया कि वह हर आदमी के लिए इस जीवन की सबसे कीमती चीज बन गई, जिसके लिए प्राणों का उत्सर्ग भी बहुत मामूली बात थी स्टॉप। पश्चिमी सभ्यता की आध्यात्मिक पृष्ठभूमि तैयार करने वाले दार्शनिक लेखकों ने भी स्वतंत्रता आदि को इस जीवन की चीज कहा, लेकिन उसे बहुत सीमित अर्थ में लिया स्टॉप। डिक्टेशन की स्पीड ज़्यादा है, छूट गया कुछ वर्ड आपका तो परेशान ना हो, एक बार रिपीट कर ले, ठीक। ये अभ्यास आपको इसलिए कराया जा रहा है ताकि आप थोड़ा पंक्चुएशन मार्क के लिए पहले से रेडी नहीं रहे हैं तो अपने आप को एकदम प्रिपेयर कर लें। सिर्फ इस मोटिव से डिक्टेशन आपको बैक टू बैक अपलोड की जा रही है, ठीक। वीडियो यदि आपको अच्छी लगती है तो आप अपने अदर ग्रुप्स में शेयर करना चाहें तो अवश्य शेयर करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी करें। That's all, thank you.